यार पाकिस्तान का घमन तोलने के बाद ना हम लोगों ने स्रिलंका का विजय रद भी रोग दिया है ये लोग लगातार ओडिया ही में तेरा मैचे जीते वे यार थे ओफकॉर्स यार छोड़ी टीम्स के खिलाफ जीते वे थे ऐसे हम जैसी बड़ी टीम्स से इनका पाला तो देखने को मिला यार ओल्दो ये मैच भी काइंड ओफ शुरू मैं बोरिंग ही था लेकिन बाद में थोड़ा अच्छा होने लग गया था जब मतलब यार कुल्दी भी आता हो या फिर हमारे स्पिनर्स बोलिंग कराने के लिए थे तो चलो इस मैच का रिव्यू करते है जहां पर को मैं इस मैच में होए बेस्ट और वर्स के बारे मां बात करूँगा बाद मैंने बेस्ट नमबर रण में रखा है केल राउल को भाई ये बंदा जब से कमबैक की है ना क्या कमाल की इनिंग्स खेलते वह आ रहा है यार देखो पाकिस्तान के खिलाफ बंदे ने क लग रहा था इशान किशन ने दूसरी तरफ से इतना जाधा प्रेशा डाला वा था लेकिन स्चिल दूसरी तरफ से केल राउल जो था वो रंस बनाए जा रहा था तो मुझे लगता है कि यार कल जो इसने इनिंग्स खेली है ना इसकी वज़े से मैं कहना चाहूंगा कि इस लेकिन स्पिन के खिलाफ कल जो मैंने इसकी विगेट कीपिंग देखिया ना मैं उससे बहुत ज्यादा इंप्रेस हुआ हूं और मुझे लगता है अगर यह बंदा यार फिट है मुझे लगता है कि विगेट कीपिंग वाले डिपार्टमेंट में हमें कोई भी जाधा दिक है तो मैं कहना चाहूंगा के लाउल बेस्ट वाले सेक्शन में होना डिजाफ करता है बई आद मैंने वस्ट नंबर वन में रखा है अक्षर पडेल के यूजेज को तेको यह मैं बहुत टाइम से कहते हुए आ रहा हूंगी कोई भी टीम हो अक्षर पडेल का यूज मुझे लगता है यार कल जडेजा से पहले अक्षर पडेल को आना जी यह था ठीक है जडेजा मतलब यार हमारा में प्लेयर है वो वर्ल्लकप में खेलने वाला है लेकिन जिस मैच में भी अक्षर पडेल खेल ला है ना भई उसे आपको प्रमोट करना ही पड़ेगा जो ही मात है जहांपर को आप यह सीनियर्टी वाले चीजों को दूर रखना पड़ेगा आपको क्वालिटी प्लेयर को ऊपर प्रमोट करना ही पड़ेगा अब यार मैनेजमेंट वालों का क्या सीन है मुझे नहीं पता लेकिन प्लीज यार अगर आप अक्षर पडेल को टीम मे प्राफ रिदी, हैरेश रॉफ, पाव प्ले के ओवर में कितने जाधा डेंजरस बोलर है तो जो स्पैल उन्होंने निकाला था वो एक हमाल ये पॉज़ेटिफ सा ही था और कर स्चिलंका की खिलाफ जो उन्होंने इनिंग्स के लिए ना भाई बहुत ही जाधा कमाल की दिय जब तक रूइच शर्मा क्रीज में थे ना ऐसा लग रहा था इंडिया राम से 300 रन भी पहुच सकती है यार क्या पता हम लोगों को रूइच शर्मा की दोराश तक भी देखने को मिल जाए यार लेकिन जैसे ही रूइच शर्मा आउट वे किस तरह का कोलाइपस आया आप लोगों को पता ही है यार रूइच शर्मा की जो विनिंग से ना बहुत ही हाई क्वालिटी वाली थी अल्दो मैं कहना चाहूंगा अगर शिलंका वाले स्पेन को पावर प्ले में जाधा लेकिया आते तो क्या पता स्टीशन अलग हो सकती थी लेकिन स्टेल यार रूइच कि जो फॉम है हमार लिए पॉजेटिफ साहिन है कल उन्होंने एक बहुत ही कमाल का कैच भी पगड़ा दस अजार रन भी पूरे कर रहे हैं तो डेफिनेटली रूइच शर्मा भी बेस्ट वाले सेक्शन में होना डिजर्व करते हैं वाई वाई बेस्ट और वर्स वाले सेक खेलना चीए अब आप लोग बोलोगे लेफ्ट एंडर है भाई मुझे लगता है कि लेफ्ट एंडर होने का कोई जाधा फायदा हो नी रहा है कल का जो मैस थाना इसके बहुत ही जाधा इंपोर्टेंट मैस था पाकिस्तान की खिलाफ इस बंदे ने बहुत कमाल की इनिंग खिली थी पेस के खिलाफ मुझे लगता है कि यह बंदा फिर भी ठीक है लेकिन स्पिन के खिलाफ इस बंदे की रियल परीक्षा दी और कल जो इसने इनिंग्स के लिए ना भाई 61 बाल्स में जो 33 रंद बनार गया है जहां पर को इसने मतलब यार स्ट्राइक भी रोटेट साय था तो इशान किशन ने जो इनिंग्स खिली थी बहुत कमाल इनिंग्स थी लेकिन आप लोग एक situation इमेजिन करो अगर यहां पर को श्रिया सेयर होता वो क्या करता वई वो तो मतलब यार आपको पता है स्पिन का अच्छा बल्लेवाद है ठीक है वो भी आराम से खिलता लेकिन क्या वो इतनी जादा डॉट बॉल्स खिलता दूसरे प्लेयर पे क्या वो इतना जादा प्रेशर लेके आता तो इसी वज़े से मुझे लगता है कि यार इशान किशन ना middle order में उतना अच्छा option नहीं होगा अगर इशान किशन को खिलाना है तो यार मुझे लगता ह या उसकी जो प्लेस है ना भई वो ओपनिंग में तो यार यह मेरा मानने है आप लोग का क्या मानने है आप लोग नीचे कॉमेंट सेक्षन में बताओ तो यार आज का रिव्यू बस इतना ही है होप आपको पसंद आया होगा